Hello students, how are you? I hope you are fit and fine at your home and doing your homework regularly and properly. Students, हमने the earth our habitat geography का चैप्टर सेवन स्टार्ट किया है, जिसके फर्स्ट पार्ट की वीडियो मैं आपके पास सेंड कर चुकी हूँ। उम्मीद है आपने वीडियो को ध्यान से सुना होगा और लेसन को समझा होगा, जिसमें हम अपने इंडिया जो हमारी कंट्री है उसके जियोग्राफिकल एक्सपेंस के बारे में रीड किया, समझा, उसके एरिया के बारे में, उसका जो नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट का जो एक्सपेंस है उसके बारे में हमने समझा। हमने north point, south point, east point और वेस्ट पॉइंट के बारे में समझा। फिर हमने नेबरिंग जो हमारी कंट्रीज़ हैं उनके बारे में यहाँ रीड किया, नेबरिंग आइलैंड के बारे में हमने रीड किया। अब हमने यहाँ रीड किया कि हमारे कितने स्टेट हैं और कितनी यूनियन टेरिटरीज हैं। तो पिछली वीडियो में बेटा यहाँ थोड़ा सा हमने कुछ देखा था कि जो हमारे स्टेट हैं वो ट्वेंटी नाइन से कितने हो चुके हैं, ट्वेंटी एट हो चुके हो चुके हैं। तो ये समझा भी था, जो जम्मू कश्मीर है पहले स्टेट था, अब इसके टू पार्ट्स हमें यूनियन टेरिटरीज के यूटी के बन गए हैं। एक पार्ट हमारा लद्दाख जिसकी कैपिटल है लेह, और सेकंड पार्ट हमारा जम्मू एंड कश्मीर जिसकी कैपिटल है श्रीनगर। तो अब हम देखते हैं ये कि जो हमारे यूनियन टेरिटरीज हैं ये भी हमारे एट हो चुके हैं। अब ये एट कैसे हुए, दादर नगर नगर हवेली और दो दमन एंड दीव जो हमारी टू यूनियन टेरिटरीज थी उसको इंक्लूड करके एक इकट्ठा करके एक बना दिया गया है। यहाँ हमारी, यहाँ इसमें दे नहीं रखी मैप में, पिछला मैप देखते हैं हम, उसमें हमें अपने यूनियन टेरिटरीज के बारे में देखेंगे। जैसे कि ये यहाँ है, तो इसमें हम देख रहे हैं कि जो union territories Daman and Diu and Dadra Nagar Haveli थे, हम दोनों को मर्ज करके एक यूटी बना दिया गया है। Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu को मर्ज करके एक बना दिया गया है। इस प्रकार हमारी नाइन से एट क्या हो गई है, यूटी हो चुकी है। ओके स्टूडेंट्स, ध्यान से देना, पिछली वीडियो में मैंने नाइन बताई थी, इस बात पर ध्यान रखना। अब हम करते हैं remaining part chapter seven physical division, यानी कि जो हमारे देश का भौतिक विभाजन है वो कैसे किया गया है। India is marked by a diversity of physical features such as mountains, plateaus, plains, coast and islands. Bharat में पाई जाने वाली अलग-अलग जो फिजिकल डिवीजन है वो हमारी उसकी जो फीचर्स हैं, विशेषताएं हैं, जैसे कि माउंटेन्स, जो पर्वत हैं, पठार हैं, मैदान हैं, किनारे हैं, तटीय जो किनारे हैं एंड आइलैंड्स हैं। Standing as sentinel in the north are the lofty snow capped Himalaya. तो हमारे जो प्रहरी के रूप में, हमारे सुरक्षा का जो संतरी जिसको बोल सकते हैं, सेंटिनल जो रक्षा करने वाला हिमालय है, वो नॉर्थ में है, हमारे रक्षक की तरह नॉर्थ में हमारी रक्षा करता है। हिम प्लस आलय, हिम आलय, इसको दो वर्ड में हम डिवाइड कर रहे हैं, mean the abode of snow, जिसका अर्थ होता है बर्फ का घर। The Himalayan mountain are divide into three main parallel ranges. तो हिमालय को थ्री मुख्य समानांतर श्रृंखलाओं में बांटा गया है। जैसे कि हम हिमालय का पार्ट है उसको थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया है। The Himalaya mountain are divide in three main parallel ranges. The north most is the great Himalaya. जैसे कि हम यहाँ समझाने के लिए आपको कह रहे हैं, हिमालय के ऐसे थ्री पार्ट डिवाइड किए गए हैं, जैसे फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। जो हमारा फर्स्ट पार्ट है उसको बोलते हैं ग्रेट हिमालय, नॉर्थ मोस्ट, यानी कि जो नॉर्थ का पार्ट है, फर्स्ट पार्ट है उसको ग्रेट हिमालय या हिमाद्री के नाम से, हिमाद्री या ग्रेट हिमालय के नाम से जानते हैं। World highest peak are located in this range. इस रेंज में जो वर्ल्ड की हाईएस्ट, जैसे माउंट एवरेस्ट है, जो ऊंची हमारी पर्वत श्रृंखलाएं वो इस पार्ट में आती हैं, हिमाद्री पार्ट में आती हैं। मिडल हिमालय सेकंड नंबर का जो पार्ट है इसको डिवाइड किया हमने, इसको मिडल हिमालय या हिमाचल माउंटेन के नाम से जानते हैं। फिर हमारा last to the south Himadri, तो ये इसके मिडल में है। Many popular hill station are situated, ये बीच की लाइन, यहाँ पर बहुत सारी जो हिल स्टेशन है वो सिचुएटेड हैं, स्थित हैं, जहाँ पर जो विजिटर हैं ये घूमने जाते हैं। Find out the name five hill station, तो आप पता लगा सकते हैं यहाँ के फाइव हिल स्टेशन के बारे में। Shivalik is the southern most, जो थर्ड पार्ट हमारा बचा है उसको बोलते हैं हम शिवालिक। किस नाम से जानते हैं? शिवालिक के नाम से। तो ये हमें तीन पार्ट किसके पढ़े हमने? हिमालय के। जो हमारा नॉर्थन पार्ट है ग्रेट हिमालय, सबसे ऊंचाई वाली जो पीक है हमारी वो यहाँ मिलती है। सेकंड हमारा हिमाचल माउंटेन या मिडल हिमालय के नाम से, और नीचे हमारा शिवालिक के नाम से। इस प्रकार हमने जो हिमालय के थ्री पार्ट में डिवाइड किया है। नॉर्थन इंडियन प्लेन्स, अब हम यहाँ उत्तरी भारतीय मैदानों के बारे में समझेंगे कि जो नॉर्थन इंडियन प्लेन्स हैं lies to the south of the Himalaya, वो हिमालय के साउथ, यानी कि ये साउथ क्यों बोल रहा है कि जैसे हमारे जो हिमालय है वो हमारा ये जम्मू कश्मीर का जो ऊपर का पार्ट है यहाँ पर स्थित है, तो ये इसके साउथ के जो पार्ट हैं, इन हिमालय के साउथ में पार्ट में ये क्या है हमारे नॉर्थन प्लेन्स, उत्तरी मैदान है। ये क्या है जनरली लेवल है, फ्लैट है, यानी कि समतल है, सपाट और समतल है।
इक्वल सरफेस है, एक समान सरफेस है, सतह है। These are form by the alluvial deposit laid by the rivers. नदियों के द्वारा जो डिपॉजिट यहाँ, यानी कि जो मिट्टी है, स्टोन्स हैं, जो मिट्टी के साथ, पानी के साथ महक बहकर आते हैं, वो यहाँ मैदानों में डिपॉजिट होने के बाद जो एलुवियल सोयल है, जो मिट्टी है, वो यहाँ पर जलोढ़ मिट्टी है, यहाँ पर जमा हो जाती है। गंगा रिवर के द्वारा, ब्रह्मपुत्र रिवर के द्वारा, यमुना रिवर, बाकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनकी सहायक नदियाँ, उनके द्वारा ये मैदान बनवाए बनाए गए हैं। These river plain provide fertile land. यहाँ ये जो हमारे नॉर्थर्न प्लेन है, इनकी जो लैंड है वो कैसी है, फर्टाइल लैंड है, उपजाऊ ज़मीन है फॉर कल्टीवेशन, जो हमारी खेती के लिए काम आती है। That is the reason for high concentration, यानी कि ज़्यादा मात्रा में जो पॉपुलेशन है वो इन्हीं प्लेन्स, इन्हीं मैदानों में रहती है, क्योंकि यहाँ की जो ज़मीन है वो फर्टाइल है, यहाँ की खेती ज़्यादा की जाती है और हमारे देश की ज़्यादा जनसंख्या किस पर डिपेंड है, कल्टीवेशन पर, एग्रीकल्चर पर। In the western part of India, हमारा जो वेस्टर्न पार्ट है ग्रेट इंडियन डेजर्ट, तो वेस्टर्न पार्ट में हमारा क्या है, great Indian desert Thar, it is dry, सूखा है, गर्म है, सैंड स्ट्रेच यानी कि रेत की मात्रा वहाँ ज़्यादा है, रेतीला स्थल है। It has very little vegetation, वहाँ बहुत कम मात्रा में पेड़ पौधे या वनस्पति पाई जाती हैं। तो the south of the northern plain lie in the peninsular plateaus. इस प्रकार हमारे जो साउथ का भाग है, नॉर्थन प्लेन्स के साउथ का भाग है, दक्षिणी भाग है, उसमें हमारे क्या है, पेनिसुलर प्लेटूज हैं, प्रायद्वीपीय पठार हैं। इस ट्रायंगुलर इन शेप, पूछा जा सकता है हमारे जो पेनिसुलर प्लेटूज हैं उनका जो शेप है वो कैसी है, ट्रायंगुलर, यानी कि जो हमारी त्रिभुज है उसके आकार की। तो यह कई बार शेप पूछ सकता है, तो इस बात का ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, this is the relief is highly uneven. यहाँ की जो ऊंचाई है पठारों की, पेनिसुलर सॉरी प्लेटूज की, वो क्या है, हाईली अनइवन है, एक जैसी नहीं है, असमान है, अनइक्वल है। This is region with numerous hill ranges, यहाँ पर भी जो पहाड़ी श्रृंखला है वो पाई जाती हैं, एंड वैलीज और घाटियाँ पाई जाती हैं। कुछ तो जो हमारी माउंटेन्स रेंजेज हैं वो हमारे हिमालय में पाई जाती हैं, लेकिन प्लेटूज एरिया में भी हिल रेंजेज, पहाड़ी एरिया जो श्रृंखला है वो पाई जाती है। अरावली हिल्स क्या है, one of the oldest range of the world. जो अरावली हिल है वो वर्ल्ड की सबसे पुरानी क्या है हमारी श्रृंखला है, वर्ल्ड की सबसे पुरानी श्रृंखला है। It is on the north west side, ये नॉर्थ और वेस्ट की साइड में स्थित है। विंध्य और सतपुड़ा की जो इंपॉर्टेंट रेंजेज हैं, महत्वपूर्ण रेंजेज हैं, द रिवर नर्मदा और तापी, ये हमने या पठारी थ्री रेंजेज के बारे में पढ़ा। फर्स्ट अरावली हिल्स वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट, सेकंड विंध्य और सतपुड़ा। नर्मदा हिल्स और जो तापी हमारी रिवर हैं ये इसी फ्लो करती हैं इसी एरिया में, इन्हीं श्रृंखलाओं में। These are west flowing river, ये वेस्ट की तरफ बहने वाली रिवर हैं, इनटू द अरेबियन सी, जो अरेबियन सी में जाकर मिलती हैं। पहले हम इनके बारे में मैप में ध्यान से समझेंगे।
तो इसके लिए हमें ये, ये मैप देखना ज़रूरी है। तो अब हम यहाँ देखते हैं रेंजेस के बारे में, प्लेटूज रेंजेस के। जैसे ये है अरावली रेंजेस, श्रृंखलाएं हैं, पहाड़ी, ये पठारी एरिया है, लेकिन यहाँ ये हिली रेंजेज हैं। ये वर्ल्ड की क्या है, ओल्डेस्ट रेंजेज हैं। अब ये विंध्य रेंजेज, ये पठारी एरिया में, और उसके साथ साथ ये सतपुड़ा रेंजेज। तो ये समझ में आ रहा है हम। अब इसके जो ये हम यहाँ दिखाई दे रही है नर्मदा एंड तापी रिवर, अब ध्यान से देखना, ये नर्मदा रिवर है, ये तापी, ये यही प्लेटूज रेंजेज से ही निकलती हैं। ये इस साइड में बहने वाली ओनली टू रिवर्स हैं, एक नर्मदा और एक तापी। ये अरेबियन सी में आकर मिलती हैं। अब इन बातों का हम ध्यान देंगे कि जो माउंटेन, ये हिमालय माउंटेन्स की रिवर हैं, यहाँ ध्यान देना, ये जो हिमालय माउंटेन्स की रिवर हैं जितनी भी है, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, ये सब, इंडस, ये सारी रिवर्स यहाँ नीचे बे ऑफ बंगाल में आकर मिलती हैं। ये बे ऑफ बंगाल में आकर ये यहाँ पर आकर डेल्टा बनाती हैं। तो ये जो हिमालय रिवर्स हैं, ये मोस्टली रिवर्स, ज़्यादातर नदियाँ कहाँ कर मिलती हैं, बेस्ट ऑफ बे ऑफ बंगाल में। ऐसे ही प्लेट्यूज जो रेंजेस की रिवर हैं टू, नर्मदा एंड तापी, ये वेस्ट की तरफ बहती है, ये ईस्ट की तरफ बहती हैं, फ्लो करती हैं मोस्टली रिवर्स। ये टू रिवर्स हमारे इंडिया की वेस्ट की तरफ है और जाके कहाँ मिलती हैं, अरेबियन सी मिलती हैं। आगे हम ईस्टर्न और यहाँ ध्यान देंगे कोस्टल एरिया, जो तटीय भाग है, इस एरिया को हम तटीय भाग कहते हैं, ये भी एरिया ये हमारा ईस्ट की तरफ है, इसको ईस्टर्न घाट के नाम से जानते हैं। किसके नाम से, ईस्टर्न घाट के नाम से। और ये जो एरिया है इसको वेस्टर्न घाट के नाम से जानते हैं। तो हम ये हम यहाँ दोबारा ध्यान देंगे, ये कोस्टल एरिया है हमारा, ये ईस्टर्न घाट है, और ये इधर साइड का एरिया है जो कोस्टल, ये वेस्टर्न घाट है। तो इन बातों पर हम ध्यान देंगे। जैसे हमने पिछले लेसन में दक्कन प्लेटू के बारे में रीड किया था, तो ये हमारा दक्कन प्लेटू है, दक्कन पठार है। तो आगे हम रीड करते हुए इनके बारे में समझेंगे कि जैसे कि हमने यहाँ तक रीड किया कौन कौन सी श्रृंखलाएं हैं, अरावली हिल्स, विंध्य और सतपुड़ा। अब ये नर्मदा और तापी जो रिवर फ्लो करती हैं वेस्ट की साइड में और अरेबियन सी में जाके मिलती हैं। अब हमने वेस्टर्न घाट के बारे में पढ़ा था। वेस्टर्न घाट का दूसरा नाम यहाँ पर है सह्याद्रीज। क्या नाम है, सह्याद्रीज। इन द वेस्ट, जो कौन से पठार के पश्चिमी भाग में है। Eastern Ghat provide the eastern boundary, जो हमारी ईस्टर्न बाउंड्री है वो वहाँ पर हमारा ईस्टर्न घाट है। While the Ghat are broken and uneven, ये जो ईस्टर्न घाट है ये ऊंचे नीचे हैं, अनइवन है एंड ब्रोकन टूटे फूटे हैं। The plateaus is the rich in minerals like कोयला एंड आयरन। ये जो पठार हैं यहाँ ज़्यादा मात्रा में खनिज पाए जाए जाते हैं, खनिज पदार्थ पाए जाते हैं जैसे कोयला एंड द आयरन और लोह अयस्क पाए जाते हैं। West of the Western Ghat, Western Ghat का जो पश्चिमी भाग है And east of the Eastern Ghats lie the coastal plains, उसके आसपास जो एरिया उसको हम कोस्टल प्लेन्स तटीय मैदान के नाम से जानते हैं। अब हम यहाँ देखते हैं, जैसे many gulfs are named after rivers, Yamuna, Mandakini, Kaveri. Do you know anyone in your locality who named after a river? एक नदी के नाम से जाना जाता है। Ask your parents other and make a list such names. Could you also find other names related water? Example जैसे कि यहाँ शबनम के नाम से दिया गया है, तो ये जो रिवर्स हैं वो गर्ल्स के नाम है। अभी हम दूसरा do you know देखते हैं, Ganga and Brahmaputra from the world largest delta जो बनाते हैं सुंदरबन डेल्टा, जिसके बारे में हम पिछले चैप्टर में रीड कर चुके हैं। जो ट्रिएंगल है इन द शेप, जिसकी शेप कैसी है, ट्रिएंगुलर है। तो इस क्या कैसा एरिया है ये, land from the mouth of the river, ये जहाँ रिवर समुद्र में जाकर एंट्री करती हैं उसको रिवर माउथ के नाम से जानते हैं। Point is called mouth of the river. उसी पॉइंट को जैसे रिवर बहती हुई, ये जो नर्मदा और तापी हैं यहाँ प्लेटू से रेंज से बहती हुई अरेबियन सी में जाकर मिलती हैं, तो इस सी जो पॉइंट है समुद्र और जो नदी आपस में यहाँ मिलती है इसको रिवर माउथ के नाम से जानते हैं। अब यहाँ ऊपर देखते हैं हम एलिवियल डिपॉजिट क्या होता है एंड ट्रिब्यूटरीज क्या होता है। These are very fine soil, एक बहुत ही अच्छी मिट्टी होती है ब्रोट बाई रिवर्स, जो किसके द्वारा लाई जाती है, नदियों के द्वारा। And deposit in the river basin, और जहाँ ये नदियों का पानी जहाँ जहाँ तक फ्लो करता है बहता है वहाँ पर इसको डिपॉजिट कर देती हैं। ट्रिब्यूटरीज क्या है, a river और stream which contributes it water to a main rivers, जो छोटी छोटी नदियाँ हैं धाराएँ हैं वो किसी एक नदी में आकर मिलती हैं। Discharging into main river from either side, और या अपने जल को मुख्य नदी में बहना शुरू कर देती हैं, दूसरी नदी के साथ मुख्य नदी के साथ बहना शुरू कर देती हैं। तो यहाँ हमने एलुवियल डिपॉजिट ट्रिब्यूटरीज के बारे में अच्छी तरह से समझा। अब ये जैसे आप ये देख रहे हैं ये हमारे कोराल आइलैंड्स हैं, तो कोराल आइलैंड्स क्या, आइलैंड क्या है इसके बारे में हम यहाँ देखते हैं। Coral are skeleton of tiny marine animals, जो समुद्री जीव होते हैं छोटे छोटे उनके कंकाल यहाँ पाए जाते हैं, स्केल्टन यहाँ पाए जाते हैं, कॉल्ड पॉलिप्स। इन कंकालों को क्या नाम से जाना जाता है, पॉलिप्स के नाम से। When the live living polyps die, जब ये जीवित पॉलिप्स मरते हैं तो उनके क्या बच जाते हैं, skeleton, their skeleton are left, पीछे बचे जाते हैं। Other polyps grow on top of the hard skeleton which grow higher and higher, जो दूसरे पॉलिप्स होते हैं नए वो ग्रो होते हैं इन की कंकाल्स के ऊपर, तो जो ये बहुत ही साइज इनका ऊंचा होता चला जाता है, ग्रो हायर एंड हायर और ऊंचे होते चले जाते हैं। Thus forming the coral island, इस प्रकार जो कोराल आइलैंड है द्वीप है वो बने हुए हैं। तो ये यहाँ पिक्चर है कोराल आइलैंड की। तो जो हमारा लक्षद्वीप आइलैंड है उसको कोराल आइलैंड के नाम से भी जानते हैं, आगे इसके बारे में हम समझेंगे। Coastal plain are very narrow, जो हमारे तटीय मैदान है, जो ईस्टर्न कोस्ट है या वेस्टर्न कोस्ट है वो नैरो है, यानी कि पतले एरिया में फैले हुए हैं। Eastern coastal plains much broader, जो ईस्टर्न तटीय मैदान है वो थोड़े से चौड़े हैं, ब्रॉडर हैं। There are a number of east flowing rivers, क्योंकि जो ईस्ट की तरफ बहने वाली नदियां हैं उनके कारण, जो ईस्ट की तरफ बहने वाली नदियां हैं वो महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। ये कहाँ जाकर मिलते हैं? बे ऑफ बंगाल में। These river have form fertile delta, तो वो यहाँ आकर जो त-, क्या है हमारे कोस्टल प्लेन्स हैं वहाँ आकर जो मिट्टी है वो डेल्टा बनाते हैं अपने रिवर माउथ पर। सुंदरवन डेल्टा वो क्या है, वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डेल्टा है जो गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर के द्वारा बनाया जाता है। तो ये इसके बारे में हम एक बार मैप में देखते हैं। ये यहाँ ये वाली देखो ध्यान से, ये हमारी क्या है, महानदी है। ये कहाँ कर मिल रही है, बे ऑफ बंगाल में आकर मिल रही है। फिर हमारी नेक्स्ट सेकंड है गोदावरी, ये कहाँ कर मिल रही है, ये बे ऑफ बंगाल में। फिर ये कृष्णा रिवर, ये कहाँ कर मिल रही है, बे ऑफ बंगाल। अब यहाँ नीचे है कावेरी रिवर, ये नीचे तो कावेरी रिवर कहाँ के मिल रही है, बे ऑफ बंगाल में। ये जहाँ ये मिलती हैं यहाँ डेल्टा बनाती हैं। ऐसे ही यहाँ देखते हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों रिवर मिलकर सुंदरवन डेल्टा बनाती हैं। कौन सा डेल्टा? सुंदरवन डेल्टा, जो वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डेल्टा माना जाता है। तो यहाँ की जो ये कोस्टल एरिया है ये क्या है, फर्टाइल एरिया है। किसके कारण? जो हमारी ये रिवर हैं इनके कारण। तो इनको ध्यान देना, इस बात को समझना अच्छी तरह से। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। एंड अब नेक्स्ट हम देखते हैं two group of islands form part of India. जो दो हमारे आइलैंड्स हैं वो हमारे इंडिया का हिस्सा हैं। Lakshadweep located in Arabian Sea, अब दोबारा मैप में दिखाऊंगी आपको। एंड कोराल आइलैंड्स, अभी जो मैंने समझाया था कोराल आइलैंड्स के नाम से, ये किसके कोस्ट पर, केरला के किनारे पर स्थित है। कौन सा आइलैंड? लक्षद्वीप। और दूसरे जो हमारे आइलैंड है अंडमान एंड निकोबार, ये हमारे बे ऑफ बंगाल में स्थित हैं, इंडियन में जो हमारी साउथ ईस्ट की साइड में। Do you know which group of island affected by the tsunami in the 2004 में? जो ये अंडमान निकोबार आइलैंड है 2004 की जो सुनामी आई थी इसका कुछ पार्ट समुद्र के अंदर ही डूब चुका है। Through newspaper report by speaking by people how in different ways people face this challenge when tsunami struck the Indian coast. उस टाइम आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा या लोगों से सुना होगा कि किस प्रकार 2004 की जो सुनामी थी वो कितनी भयानक थी। जैसे ही वह ये सुनामी टकराई थी किससे, भारतीय किनारों से। सुनामी क्या थी, एक ह्यूज सी वेव्स जनरेटेड, समुद्र, समुद्र की बहुत बड़ी बड़ी क्या थी, लहरें थी। Due to an earthquake on the sea floor. जो जब समुद्र के अंदर अर्थक्वेक आता है तो उसके कारण जो लहरें होती हैं बहुत ज़्यादा भयानक होती हैं, ऊंची होती हैं, उसको बोलते हैं सुनामी। तो हम दोबारा से आइलैंड्स को आपको मैप पे दिखाते हैं। तो ये टू आइलैंड्स हमारे जो हैं हमारे बे ऑफ़ बंगाल और अरेबियन सी में। अब जैसे यहाँ देखते हैं हम, ये यहाँ बताया गया ये हमारा अंडमान निकोबार आइलैंड्स और ये हमारे लक्षद्वीप आइलैंड्स, ये हमारे इंडिया का ही पार्ट है, ये हमारे यूनियन टेरिटरीज हैं। ओके स्टूडेंट्स, उम्मीद है वीडियो को आप ध्यान से सुनेंगे और लेसन को समझेंगे। अब हमारा लेसन कंप्लीट हुआ। ओके, thank you बेटा।